नमस्कार दुफ्तों में संदीप स्वागत है आप सभी आपके अपने ही चैनल सक्षेश टूपर दुफ्तों आज किस वीडियो के इंतर कद हम बात करने वाले हैं भी ए फश्टेर के फश्ट समेस्टर के पुलिटिकल साइंस यानी राजनीती साफ्तर के स्लेबर्स के बारे म अगर आपको स्लेबर्स और ये मालूम होगा कि प्रश्ट कहां स्याएंगे तो आपको यानी की कोईश्टिन का एंसर पढ़ने में या फिर समझने में जदा से भी समझा नहीं होगी यानी कि एक्जाम की तयारी करने में तो हम आपको बताएंगे कहां कहां से प्रश्ट और यानिके आठ यूनिट में हैं ठीक है तो पहला यूनिट जो है उसमें कहां से प्रशना आएंगे किस प्रकार के आएंगे हम आपको बताते हैं पहला यूनिट नंबर एक कि भारतिय राष्टे आंदोलन में जन्म ब्रथि और राज नेतिक रुज्हान यानि तो आपको गुछ इस प्रकार लिखना है कि भारतिय राष्टे जो आंदोलन है ठीक है भारतिय राष्टे जो आंदोलन हैval से माल लिजे कि सन 1885 में भारते राष्टे कांग्रेस की न्यू पड़ी धान दिजेगा पहले समझेगा वह दौर था दिसंबर का 1850 में भारते राष्टे कांग्रेस जो थी उसकी न्यू डाली गई यानि कि स्थापना हुई आगे चलकर इसी के नेतृत में विदेशी सासन से सतंत्रता के लिए भारतियों ने एक लंबा और साहस पूर संगर से चलाया और अंत में 15 अगस्त 1927 को भारत मुक्त हो गया है यानि कि कांग्रेजों से ठीक है ओ स्वरी अंग्रेजों से ठीक है 15 अगस्त 1924 को अपना दिस आजाद हो गया किन लोगों से जो हमारे देश को ख भारते वह वास्तो में अगर इसó देखा जाए तो भारत के राश्ट तायlot में आप लग को उठा के आप갈 सभाल कर दो की अब पलने माने फाणी प्राइंगे तोद्थ प्रकार ल्खा सकते को आप सब्सक्राइब विए सनगे अपको सब्सक्राइब तो तो वहां सभी आपको आइडिया लग जाएगा ओके तो दूसरा नंबर जो यूनिट है इसमें कहांसे प्रशना हैं लिखा कि भारत के संवेधान सभा दर्शन के संवेधानिक बिकास का चरण संवेधान नाग्रिक्ता के बारें लिखना है तो आपको अपने उत्तर जो भी आपके पास बुक है उसमें से पढ़ लिजेगा तो मैं आपको थोड़ा बताना चाहूंगा कि जो भारती सम्वैधानिक विश्कास के जो चरंण है ठिक है उनके पारए में आपको लिखना है कि संविधान एक लिखित दस्तावेज है तो आप को लिखना między एक है है ञदि जो हमारी गौर्मेंट है ठिक है या फिर जो प्रकुरिया है समाज की या फिर सरकेंद्र की या फिर सरकार की जो भी आप लोग कह लीजिए ठीक है तो उसको चलाने के लिए बिभिन्य नियम और कानून या फिर उपनियम लगाया गए हैं तो वही मैं आपको बता रहा हूं कि जिसमें सासन ब्यवफ्ता से संबंदित बिभिन्य सब्सक्राइब करना है तिक है और समिधान के उनसार देश्च की जाच नितिक विवस्था का बुनियाद प्षाब हांचा है की सम्विधान में जो आप लोगम मालूं की बहुत सारे उच्छे पांधें तो कि अनुसार के अनुसार ही ब्लोग के अनुसार ही देश की जो जिटे के दुनिया है आपके पुलिटिकल वर्ल्ट है ऊक्र candidateि तो उसकी जो ब्यौस्था होती है किस प्रकार होनी चाहिए उसकी जो यानि कि आप लोग माली जे आप इलक्शन पड़ता है ठीक है वहां पर क्या क्या नियम होते हैं आप सब एक मालूब है कि पहले जनता को बताया जाता है और फिर जनता ओटिंग करती है फिर उसके बाद कैसे होना चाहिए फिर किसको नियुक यानि कि उसके लिए कौन इलिजबल है कौन इलिजबल नहीं है तो यह साही चीज़े आपके संभिधान में लिखी है कि कौन उसके लिए यानि कि प्रधान मंत्री जो पद है उसके लिए कौन उम्मिदवार है कौन नहीं है तो यह साह मौलिक अधिकार, मौलिक करतब, राज के नित नरदेसक सिध्धान तुड है मो आप पड़ना है यूनित नंबर थ्री में आ जाएगा तो आपको मैं बता दूं यूनित नंबर थ्री है इस्ते में से बहुत सारे प्रशनाने वाले हैं मौलिक अधिकार और मौलिक करतब और राज के नीत निर्देशक सिधानत भी तो इस यूनिट को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजेगा ठीक है बहुत ही इंप्वाटन्ट यूनिट है अगला है यूनिट अमबर फूर कि मौलिक अधिकार और निदेशक सिधानत के बीच संगर्स के बारे में लिखना ठीक है तो यह साई चीज आ जाएंगी आपके यूनिट नमबर फूर में तो यह आपको पढ़ लेना है ठीक है अगला है यूनिट नमबर फिया फाइप संग कारेकारी और संग बिधायका अधच कैबनेट अध प्रधान मंतरी लोकसभा राजसभा चुना अधच यानि कि कुल मिला के यूनिट नमबर पांच बहुत ही हाई लेबल का क्योंकि इसमें प्रशनाने वाए है आपके संग कारेकारी से जुड़े संग बिधायका अध्धित से जुड़े कोश्चन आएंगे कैबनेट से जु प्रधान मंतरी लोकसभा के बारे में लोकसभा क्या है कैसे क्या होता है इसका सिस्टम बताना है राजसभा के बारे में बताना है चुनाव अध्यच जो होता है उसके बारे में आपको लिखना उसके लिए क्या क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए तो कुल मिलाके प अब हम बढ़ते हैं six number unit के ओर ठीक है six number unit आपका जाता है कि राज जी कारकारडी और बिधायका सक्तियों के कार और राज जिपाल और मुखमंत्री बिधान सभा बिधान परसद के सम्मंध ठीक है यानि कि राज जी के जो कारकारडी और बिधायका ये आपका heading हो गया उसमें लगना है कि सकतियों के कार और राजिपाल मुखमंत्री यह राजिपाय की क्या क्या होते हैं उनको क्या क्या पुछे जाने वाले हैं अगला आपका आजाता है यूट नमबर सेवन यूटमबर सेवन में आजाता है कि नियाए पालिका सर्बोच चुन्याले यानि कि कुल मिलाके आप लोग का इफेक्ट थे जिस्टिस यानि कि जहां पर निया हो उससे जुड़े प्रस्ट तो सर्बोच चुन्याले आप सभी को मालूम है सर्बोच चुन्याले में क्या होता है और क्या नहीं होता है इसका गठन कैसे होता क्या मामला होता है इसके बारे में जानकाई देना इसकी परिभासा देनी है उस्टिक नियाला यानि कि आप लोगों का डिस्टिक यह जिला नियाले ठीक ह इस्टिक हाई कोट क्या होता है ठीक है नहीं सोरी यहां पर मिस्ट पाइंट फोड़ा एक मिनिट फिर से माँ जाते हैं स्टार्टिंग से निया पालिका सर्बोच नियाले के बारे में आपको पढ़ना है यानि कि जो आपका हाई कोट होता है जिला जिला नियाले ओके इन सभ और अधिकार अधिकार दो लिखा है तो यह आपको लिखना है बहुत जरनली और कॉमां सा टॉपिक है और यहां से फिरता पूच्य जाने वाले शरमपोंच शिला-अली यहां सारे टॉपिक अलग-ध्याब है आपको पढ़ने पहुत ही आसानी होगी तो जो कि तो यहां पर है प्रसासनिक बिधाई और बित्तिय आदिवासी छेत्रों के लिए बिशेश प्रवधान और प्रभुत्तर चुनाओ प्रवधान और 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 प होने चाहिए वो लिखना है और प्रबोत्तर यानि किया दवासी शेत्र और प्रबोत्तर इन दोनों को आपको ध्यान देना है बहुत ही हाई लेबल का और जर्णली कोश्चन कुछ प्रशन यहां से पूछे जाएंगे लेकिन जो हाई टॉपिक थे मैंने आपको बताया है जै मतलब की परहसानी नहीं मतलब ज्यादा परहसाइन होगी आपको काफी अच्छे समझ भी आएगा ठीक है और मैं आपको बता दूँ इन सभी से जुड़े जो प्रशन है कोश्चन एंसर वाइस सीरीज वह जल्द आप लोगों के सामने हम लेकर आएंगे लेकिन मैंने सुच मुख में कि कारे बताईएं और नंके पावर वो अधिकार क्या होने इसके बारे में तो आप फोंचेंगे की ये तो क्या आगया अगर आप clarity आप रहेंगे तो आपको ध्याना जाएगा कि हाँ यह राज नितिक के जो साफ्त रहे उसके स्लेवर्स में इतके बारे में था इसलिए प्रश्ण आया है ठीक है तो आपको तुरंट समझ में आ जाएगा तो यह साही सीजे होती है अगर आप लोग ऐसे पढ़ेंगे तो काफी और बाकी आप लोग समस्दार है रहें तो एक्सपर्ट हैं आई होप आपको वीडियो अच्छे लगी होगे लाइक करिएगा अगर आपको कोई और कोश्चन है तो कमेंट करें पोचे हम आपको मिलते हैं निस्ट वीडियो में अब तक लिए जहंद और भी नहीं स्लेवर्